भरोसा नहीं होता कि Ajit Jogi अब सशरीर हमारे बीच नहीं रहे। किंवदंती सी थी कि मौत Ajit Jogi से जीत नहीं सकती, लेकिन प्रकृति का नियम है, जो जन्मा है उसे मरना भी है। मृत्यु के मुंह से बार-बार निकल आने वाले Ajit Jogi ने Chhattisgarh में एक नई शैली की राजनीति की शुरुआत की थी, विरोध और टकराव की। वे कई मौकों पर अपने मातृ दल कांग्रेस के लिए अलकरहा साबित हुए। वे जब राजनीति में आए तब Chhattisgarh में शुक्ल बंधुओं की तूती बोल रही थी, लेकिन तब मध्य प्रदेश में अर्जुन सिंह स्थापित होकर उनके वर्चस्व को चुनौती दे रहे थे। Chhattisgarh में जोगी उनके वजीर थे। कई मौकों पर राजनीतिक बिसात पर उन्होंने शुक्ल बंधुओं को भी मात दी। वे Chhattisgarh के मुख्यमंत्री बनाए गए। तब पंडित श्यामाचरण शुक्ल, विद्याचरण शुक्ल और मोतीलाल वोरा के नामों की चर्चा थी। जोगी जब सांसद थे तब उन्होंने Chhattisgarh में हीरा खदानों के मामले में खुलकर दिग्विजय सिंह का विरोध किया था। ऐसा कर उन्होंने जाहिर करना शुरू कर दिया था कि अब वे Chhattisgarh की राजनीति में निर्णायक भूमिका चाहते हैं। हालांकि तब उनके साथ Chhattisgarh के इक्का दुक्का स्थापित नेता थे। जैसा राजनीति में हमेशा होता है, शिखर पर पहुंचते ही उनकी अपनी कोटरी बन जाती है। आज के अनेक स्थापित नेता उनकी ही then हैं। मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने अपने मंत्रिमंडल के साथ दिल्ली में केंद्र सरकार के खिलाफ धरना दिया था। यह Chhattisgarh के लिए एक नई चीज़ थी। आम लोगों की धारणा बन गई थी कि जोगी उनके लिए लड़ने वाला कमैया है। वे Chhattisgarh के एक ऐसे नेता बनकर उभरे जो लोगों से उन्हीं की भाषा और बोली में संवाद करता था। ठेठ छत्तीसगढ़िया था उनकी शैली। ललकार, चुनौती, लच्छेदार भाषण और उसमें दोहों और मुहावरों का सटीक प्रयोग जोगी की खासियत थी। वे एकाधिकारवादी थे। Chhattisgarh में जितने भी कांग्रेस अध्यक्ष बनाए गए, जोगी से किसी की भी पटरी नहीं बैठी। संयोग है कि डॉक्टर चरणदास महंत, धनेंद्र साहू, नंद कुमार पटेल और Bhupesh Baghel दिग्विजय खेमे के नगीने थे। डॉक्टर महंत के अलावा अन्य सभी जोगी मंत्रिमंडल में भी थे। उन सभी की नियुक्ति एआईसीसी ने की थी। बावजूद इसके जोगी की वे पसंद नहीं थे। जब टिकट वितरण की बात आती है तब वे भरी बैठक में कह देते थे, जो टिकट की सिफारिश कर रहे हैं वे चुनाव जितवाने की जिम्मेदारी भी लें, और वे ऐसा करते भी थे। कांग्रेस के आयोजनों में वे हर वक्त शक्ति प्रदर्शन करते थे। वे आते थे तो माहौल जोगीमय हो जाता था और मंच से उतरते ही कार्यक्रम फीका हो जाता था। धीरे-धीरे Chhattisgarh के इस जोगी की पकड़ ढीली होने लगी। राहुल गांधी के पदार्पण के बाद तो जोगी को पार्टी के भीतर अप्रत्यक्ष रूप से भाजपा का सहयोगी भी कहा जाने लगा। केंद्र से समर्थन मिलते ही Bhupesh Baghel Ajit Jogi के सबसे बड़े प्रतिद्वंदी बनकर उभरे। उनकी शैली भी जोगी की ही जैसी है, ठेठ छत्तीसगढ़िया अंदाज और विरोधियों पर बेलाग टिप्पणी के तेवर। केंद्रीय नेतृत्व को जोगी का विकल्प मिल गया। यह Bhupesh Baghel का ही हौसला था कि उन्होंने ऐसी परिस्थितियां पैदा कर दी कि जोगी को कांग्रेस से त्यागपत्र देना पड़ गया। अब Chhattisgarh में कांग्रेस को सत्तारूढ़ भाजपा से और सशक्त Ajit Jogi से मुकाबला करना था। परिवर्तन का नारा आज यथार्थ के धरातल पर हम देख रहे हैं। प्रथम विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस के हाथ से सत्ता जा चुकी थी, पर जोगी मरवाही से रिकॉर्ड तोड़ मतों से विजयी हुए थे। कुछ महीनों बाद लोकसभा के चुनाव आए। पंडित विद्याचरण शुक्ल महासमुंद से भाजपा के उम्मीदवार बने। यह क्षेत्र पंडित शुक्ल को लगातार संसद में भेजता रहा था। कांग्रेस के सामने बड़ी चुनौती थी कि वहां से कौन प्रत्याशी हो। तब जोगी ने इसे स्वीकार किया। पंडित शुक्ल को महासमुंद से पराजित होना पड़ा। Chhattisgarh की 11 में से सिर्फ यही एक सीट कांग्रेस जीत सकी थी। इसी दौरान एक भयावह सड़क हादसे में वे घायल हो गए। लगभग मौत के मुंह में वे जा चुके थे, लेकिन कमाल, मौत को पछाड़कर वे लौट आए आए पर फिर कभी व्हील चेयर से उठ नहीं पाए। उठे तो दुनिया से ही उठ गए। Chhattisgarh के राजनीति के इतिहास का एक अध्याय पूर्ण हो गया। Ajit Jogi लंबे समय तक याद किए जाते रहेंगे, अक्खड़ और फक्कड़ तथा दबंग शैली के लिए, अपनी शर्तों पर राजनीति खेलने के लिए। उन्होंने सिद्ध कर दिया कि घर का जोगी जोगड़ा नहीं होता। Bureau report, DNX TV, Raipur.